Good morning students, Modern Vidya Mandir School Palwal, कक्षा सातवीं हिंदी व्याकरण का पाठ चार, शब्द विचार। पहला प्रश्न है, शब्द की परिभाषा दीजिए। निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? प्रत्येक के दो दो उदाहरण दीजिए। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं, तत्सम, आम गुरु, तद्भव, अग्निनेत्र, देशज, लोटा जूता, विदेशज, पुर्तगाली, अंग्रेज। निम्नलिखित में अंतर बताइए। विकारी व अविकारी शब्द, यौगिक व योगरूढ़ शब्द। विकारी शब्द जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण परिवर्तन आ जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। अविकारी वे शब्द जिन पर लिंग, वचन, कारक आदि का कोई प्रभाव नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। <clears throat> फिर है यौगिक शब्द, वे शब्द जो एक से अधिक शब्दों के मेल से बने हैं यौगिक शब्द कहलाते हैं। उसके बाद योग रूढ़ शब्द, वे शब्द जो यौगिक हैं फिर भी किसी एक ही अर्थ में रूढ़ होते हैं योग रूढ़ कहलाते हैं। ये चैप्टर आपको अपनी हिंदी व्याकरण की नोटबुक में लिखना है, इसको याद करना है।